नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम LED bulb का कुछ अलग प्रॉब्लम आपको सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पास ये सात वाट का LED bulb है, ठीक है। इसको सबसे पहले मैं इसका प्रॉब्लम आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे मैं अपने सप्लाई पे इसे लगाता हूँ तो हल्का हल्का सा ये ब्लिंकिंग कर रहा है, मतलब बहुत धीमा धीमा ये जल रहा है, ठीक है। यहाँ सप्लाई हम प्रॉपर चेक कर रहे हैं कि आ रही है या प्रॉपर नहीं आ रही, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं सौ वाट का बल्ब हमने लगाया, बिल्कुल अच्छी तरह से ये जल रहा है, यानी सप्लाई यहाँ आ रही है, लेकिन जो हमारा LED bulb है बिल्कुल हल्की रोशनी के साथ जल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह के जो LED bulb आते हैं आप देख सकते हैं बहुत हल्के होते हैं, इसमें जैसे लगता है कोई मटेरियल है ही नहीं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इसका डिफ्यूज़र यहाँ से खोल लेना है, या नहीं खुलता है तो पेचकस घुसा उसा के आप किसी तरह से इसको खोल सकते हैं, ठीक है। खोलने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पे हमको जो इसका mcpcb दिख जाएगा, ठीक है। तो आम मतलब जो आप LED bulb देखे होंगे उसमें आपका चौकोर इस टाइप का इसमें आपको mcpcb देखने को चौकोर टाइप में देख सकते हैं, यहाँ पे इस तरह से mcpcb देखने को मिलता है। लेकिन ये जो हमारा LED bulb है इसमें गोल mcpcb मिलता है। तो क्या है, ये अगर mcpcb ख़राब होता है तो मार्केट में जल्दी मिलता नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि चेक कर लेते हैं कि इसमें हमारा mcpcb का प्रॉब्लम है या ड्राइवर का प्रॉब्लम है, क्योंकि अंदर एक ड्राइवर सर्किट लगा होता है। तो दोनों को हम चेक कर लेंगे दोनों में किसमें प्रॉब्लम है। तो यहाँ देख सकते हैं कि हल्का हल्का हमारा यहाँ पे जल रहा है, ठीक है, हल्की हल्की रोशनी के साथ जल रहा है। तो अब यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ सप्लाई चेक करेंगे, जो यहाँ दो अंदर से वायर आए हैं उस पर आपको सप्लाई चेक करना है। तो मल्टीमीटर को हम रख लेंगे डीसी 200 वोल्ट के रेंज पे। इसके बाद यहाँ प्लस माइनस चेक कर लेंगे। तो अब देख सकते हैं यहाँ जो हमको सप्लाई मिल रही है एक सौ छः, एक सौ सात वोल्ट हमको मिल रहा है। एक सौ छः सात वोल्ट मिलने का मतलब है कि हमारा जो अंदर से ड्राइवर है अंदर में वो बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ हमारे mcpcb में कोई प्रॉब्लम है जिससे हमारा ये LED bulb नहीं जल रहा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कोई चिमटी लेंगे या कोई वायर का टुकड़ा लेंगे जिससे आप दोनों इस एक LED के दोनों पॉइंट को आप टच कर सकें, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से आपको यहाँ टच कर करके देखना है। तो सभी LED को यहाँ टच करके हमें इस तरह से देखना है, शॉर्ट कर करके, ठीक है। यहाँ देखिए इस तरह से, सॉरी, यहाँ देखिए हमारा LED bulb एक उखड़ गया, ठीक है। तो अब तो जो चांस था वो भी ख़त्म हो गया, क्योंकि हमारा एक LED bulb यहाँ से, हाँ सॉरी, यही हमारा LED जो है वो ख़राब है।
तो अब अगर आपके पास व्यवस्था है तो आप mcpcb बदलेंगे, नहीं तो क्या करेंगे, इसको फोड़ के शॉर्ट कर दीजिए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम शॉर्ट करके नहीं दिखाने वाले हैं। क्यों? क्योंकि शॉर्ट कर देने के बाद होता यह है कि ये हम इसको शॉर्ट करेंगे, उसके बाद कोई दूसरा LED ख़राब हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, इस mcpcb को यहाँ से बाहर निकाल लेना है। आप किसी भी पेचकस या किसी चीज़ मतलब जिससे आप इसको बड़ी आसानी से यहाँ निकाल लेना है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इस mcpcb को यहाँ से बाहर निकाल लूँ।
अब दोस्तों क्या है, यहाँ खोल लेने के बाद देखिए, अगर आप इस mcpcb को रिपेयर करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके वीडियो देख के और mcpcb को भी रिपेयर करना सीख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ रिपेयर मैं नहीं करूँगा। यहाँ क्या करना है, देखिए इस तरह का mcpcb market में मिल नहीं रहा है, ठीक है। तो क्या करना है, यहाँ से हम इसका जो वायर है ये सोल्डिंग इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब हटा देने के बाद अब आपको क्या करना है, देखिए इस साइड में तो यहाँ LED लगे हुए हैं तो इस पे हमें कुछ काम करना नहीं है। तो हम क्या करेंगे, एक दूसरा mcpcb लेंगे। लेकिन दूसरा mcpcb कौन सा लेंगे, इसमें देखिए हमारा क्या लगा हुआ, कितना LED, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, सात की छः, सात LED, ठीक है। तो सात नवा तिरसठ, यहाँ जो हमारा LED लगा हुआ है, एक एक LED इसमें नाइन नाइन वोल्ट की लगी है, तो सात LED इसका मतलब तिरसठ वोल्ट। तो जो mcpcb आप लगाएंगे वो साठ, तिरसठ, पैंसठ इस तरह का जो भी मतलब वोल्टेज, उतना वोल्टेज का इसमें आप लगा सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा लगा देते हैं, जैसे इक्यासी वोल्ट तक का mcpcb आता है, उसको हम लगा देते हैं तो हमारा जो है ब्लिंकिंग करने लगेगा, ठीक है। तो इससे हम एक दो वोल्ट कम रख सकते हैं। तो ऐसे में मेरे पास जो है देखिए इस तरह का एक mcpcb, ये हमारे इस mcpcb में दस LED लगे हुए हैं। तो एक LED इसमें छः वोल्ट का है, तो दस LED का मतलब हुआ यहाँ साठ वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ तिरसठ वोल्ट लगा था, हमारे पास जो है वो साठ वोल्ट ये हम लगा सकते हैं। लेकिन अगर इक्यासी वोल्ट का लगा देंगे तो हमारा LED bulb blinking करने। अब समस्या यहाँ हम इसको फिट कैसे करेंगे, ठीक है। तो फिट करने के लिए देखिए बहुत हल्का मतलब आसान जुगाड़ है। आप क्या करिए, यहाँ पे इस तरह से रख के, इस तरह से रख के और क्या करिए, यहाँ आप सबसे पहले मार्किंग कर लीजिए, ठीक है। आप किसी चीज़ से यहाँ मार्किंग कर लीजिए। मार्किंग कर लेने के बाद अब यहाँ आप कोई पतला पेचकस इस तरह का ले लीजिए और इसमें आप होल कर दीजिए, हल्का सा थोड़ा सा आप यहाँ पे होल कर दीजिए। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ हमने हल्का सा होल कर दिया, ठीक है। इसी तरह से आपको दूसरे पर भी होल कर लेना है। अभी देखिए दोनों साइड में मैंने हल्का हल्का होल कर लिया, ठीक है। होल कर लेने के बाद अब आप देखेंगे यहाँ पे आसानी से बैठ जाएगा। अब लेकिन ऐसे नहीं आपको लगा देना, क्या करना है, अब आपके पास अगर कंपाउंड है तो कंपाउंड का यूज ज़रूर कर लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए कंपाउंड लीजिए और अपने mcpcb पे थोड़ा सा यहाँ पे लगा दीजिए इस तरह से।
अब ये कंपाउंड लगाने से आपका फ़ायदा ये होता है कि ये हीट सिंक से आस मतलब बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे चिपक जाता है। तो जब चिपक जाएगा तो ये आपका MCPCB जल्दी गर्म नहीं होगा, ये पूरा लेके गर्म होता है, ठीक है, पूरा हीट सिंक हो जाएगा। तो अभी क्या है, जो हमने होल बनाए हैं उसी होल पे अब स्क्रू लेके और आपको अच्छी तरह से यहाँ पे टाइट कर देना है। अब देखिए हमारा MCPCB अच्छी तरह से यहाँ टाइट हो चुका है, आपको अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ वापस यहाँ अपने LED bulb में इसे इस तरह से फिक्स कर लेना है, ठीक है। फिक्स कर लेने के बाद अब इसके वायर हमें जोड़ लेने हैं, जो हमारा प्लस माइनस का वायर है, प्लस माइनस देख के हम यहाँ जोड़ लेंगे। तो अच्छी तरह से वायर हमने जोड़ दिया है। अब हम अपने LED bulb को यहाँ फिर से चेक करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं जो हमारा LED bulb बनने लायक नहीं था वो हमारा बिल्कुल अच्छी रोशनी के साथ ये जल रहा है। तो इस तरह से आप जुगाड़ करके, चाहे आपका MCPCB किसी भी तरह का हो, बड़े आराम से इसको रिपेयर कर सकते हैं और फिर से यूज में इसको ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।